मांग दतक लीधी, महेसाना जिल्लानी, सत्य घटना, प्रमिलावेन ने रोज एमने वहू दिक्रो खुब खोटी गालो आपता, अने कहेता के तुन घर छोडी जती रे, बिक मांगी ने पन खाई शके छे, तुन अमने आ घर मांग न जोईये, परन्तु पतिना मृत्यू रमिलावेन मोडा सा बाजू एक गाम मांग मोटा दिक्रा साथे रहेता, अने राजेश एनी पत्नी कल्पना साथे अमदावाद मांग रहेतो, रमेश नी पत्नी रिंकल रमिलावेन पर खुब अत्या चार करती, अने रमेश पन एमांग सामेल थतो, एनी सगी मांग होवा चतां रमेश ने जराई दयान आवती, प्रमिलावेन ने ब्लड प्रेशर नी तकलिफ हती, तो डोक्टरे एमने रेग्यूलर दवा लेवानूं की धून हतूं, परन्तु रमेश क्यारे एमना माटे दवा न लावतो, प्रमिलावेन जाते जर दवा लेवा जता, अने पोता पतिना मृत्यू बाद एमने ज्यारे दिक्रा वहुना सहारानी वधारे जरूर हती, तो दूर बे समयनूं भोजन पन शान्ति थी नहोतूं मलतूं, प्रिंकल एमने भोजन आपती तोए, एमान जानी जोईने क्यारेक मर्चूं वधारे नाखी देती, तो क्यारेक मिठूं वधारे नाखी हम्मेशा हेरान करती, प्रमिला बेन तो बधूं जानी चुक्या हता, परन्तु मजबूर हता, शूं करी शकता, जो काई बोले तो वहुन दिक्रो एमने घर बहार काड़ी मुपता, मुंगा मोड़े बधूं सहन करी जीवन पसार कर्या सिवाय, एमना पासे क पतिना विमाना पैसा हता, ने बनने दिक्रावनी नजर एना पर हती, प्रमेश अने रिंकल ने इच्छा हती के, राजेश तो वहीं रहेतो न थी, तो विमानना बधा रूपिया लईने, मम्मी ने घर बहार काड़ी मुपिये, परन्तु रूपिया कोने वहाला न होए, रा जु तबियत मांग कोई सुधार नथी आवयो, प्रमिलावे ने कहिऊं तुम सारा होस्पिटल मांग दवा करा, आम क्यां सुधी चाल शे, राजेश बोलियो मम्मी बधूं करावी चुक्यो पन कोई फेर नथी पड़ियो, तुम अहीं आवी जातो तने जोईने मारी तबि राजेश बेटा तुम सवारे मने अमदावादनी बसमांग बेसाडी देजे, राजेश नी तबियत सारी नथी मने त्यांग बोलावे छे, प्रमेश बोलियो मारा पासे क्यांग धगलो रूपिया पड़िया छे, तो हूं तने अमदावादनी बसमांग बेसाडी दों, ता मने अमदावादनी बसमां बेसाडी दे मने एमां खबर नथी पड़ती एकला माटे कहूं छूं नही तर हूं जाते पंड जती रहेती प्रमेश बोल्यो सारूं हूं बेसाडी दैश्पन तमे मने विमाना बधा रूपिया आपी ने जाव प्रमिलावेन एक हुं मारा पासे ए वे एकलूं तो रहेवा दे प्रमेश गुस्से थाई गयो अने जेम तेम बोलवा लागयो आ सांग्री एनी पतनी पण एनो साथ आपवा आवी गयी प्रमिलावेन एकला शूं करत तो विमाना पैसा मांग थी गड़धा काड़ी लावे छे अने रमेश ने आपी दे छे पै इसा जोई ने तो रमेश ना आँखो मांग चमक आवी गई अने एना मम्मी ने बसमांग बेसाडवा तैयार थाई गयो पोता ना दूत थी रमिलावेन नी आखो आसु थी बिन जाई गई अने एमना रूम मांग खूब रड़या वगर कारणे रोज खराब गाड़ो सांब पड़ूं पड़ूं हतूं बीजा दीव से वहेली सवारे रमेश येमने अमदावादनी बसमांग बेसाड़ी टिकित पन लई आपे छे कारण के रमिलावेन अभण हता कंड़कटर ने कहीने सर्ना में पहोंचाडी देवानूं पन कही दे छे लगभग बेहडी कलाकनी बस नाहूं समझावी दे छे अने रिक्षा चालक रमिलावेन ने छे घर सामे मुकी जाए छे घरे पहोंची जुयूं तो रमेश बेग पर पड़ियो हतों परन्तु शरीर्थी ये बिमार जराय नहोतों लागतों आटली दूरनी मुसाफरी करी आवया छतां कल्पना पाणी प ने ना घर सुधी आवी पहोंची ए राजेश ना बाजु मांग बेठा अने कहिऊं बेटा कोई सारा होस्पिटल मांग सारवार करावी लेतों तबियत मांग जल्दी सुधार आवशे राजेश बोलियो मम्मी मारा पासे तो घर चलाववा माटे पंड पैसा नथी तो पार क्यांती करावूं बात माटे हामी पूर्ता कल्पना पंड कडवा शब्दो मांग बोली हाम आजी त्रण महीना थी तो घर मांग पड़या छे एक रूपियो कमायो नथी अने बधा पैसा दवा मांग जाए छे क्यांती घर चलाववानूं मारे आ सांगली रमिला बेन एमना परसमांग थी थोड़ा रूपिया काड़े छे अने कल्पना आपे छे एमने कहिऊं के तुम राजेश नी सारवार करावूं हवे हूं अहीं आवी गई छुमने तो तुम चिंता ना करीश बधूं सारूं थाई जशे आम कही रमिला बेन फ्रेश थवा गया अने अही राजेश कोतानी मानने छेत्री रोज थोड़ा थोड़ा रूपिया कढ़ावी लेता एवा मांग बदे कोरोना वायरस फेलायो अने सर्वत्र लोकडाउं जाहेर करवा मांग आवयो राजेश ने हवे घर बेठा पैसा मलता हता तो ए वधारे आरसु थवाल आगयो तो हमेशा नथी चालती बदला तो आवे जचे हवे रमिला बेन पासे रूपिया पूरा थाई गया अने लोकडाउं थवा थी राजेश नोकरी पन नहोतो जै शकतो रूपिया पूरा थता जब अन्ने नो असली रंग सामे आवाल आगयो कल्पना एमने त्रास आपवानू शरू करी दी दूं एमने दवा फेंकी देती कपडां पन आम थी आम फेंकी देती राजेश बोलियो मम्मी जो वहीं रहेवूं होई तो पैसाला के पची पाची चाली जा तारा मोटा दिक्रा ना घरे प्रमिला बेन बोलिया मारा पासे विमाना जेटला रूपिया हता एमा मने आपवाना हता तुम अत्यारे जगर नी बहार निक्री जा रमेश पासे त्यां रहे जे तुम हवे अहिं मारा घरमां ना जोईए कल्पना अने राजेश बने रमिला बेन ने धक्का मारी काड़ी मुके छे एमने खुब अजीजी करी के मारा पासे एक रूपियो नथी हूं क्यां जैश केवी रिते रहीश, आवा लोकडाउं वच्चे हूं क्यां आशरो लैश, परन्तु पत्थर दील राजेश अने कल्पना पर एमना आन्सुओनी कोई ज़ असर ना थाई रमिलाबेन रड़ता रड़ता त्यां थी बस स्टेशन पासे पहुंच्या, लोकडाउं ना कारणे रस्ता पर कोई देखा तूं, पन नहो तूं, क्यारेक माक्त्र देखरेकर आक्ति पोलिस के टीवी रिकोर्टर देखाता बीजा दील से एक रिकोर्टर नी नजर रमिलाबेन पर पड़ी, अने लाई हता ए बधूं कुछे छे, के आवा समय मांग घरनी बहार न निकलवूं जोईये, अने तमे अहीन शूम करी रहया छो, रमिलाबेन एमना साथे थैला वक्त्या चार वीशे बधूं जर जनावे छे, पची रिकोर्टर त्यांती चालेव जाई छे, अमुग स्वयन सेवकों गरीग लोकों ने मदग करता त्यांती एमने रमिलाबेन बस स्टेशन पर नीचे आडा पडेला देखाया, एमने उठाडी ने बोजन आपियूं, रातना भुख्या होवा थी एमने फटाफट बधूं खाईली धूं, स्वयन सेवक ने लागियूं के माजी वधारे भुख्या छे तो एमने बिजो एक फूल पेकेट आपियूं, रमिलाबेन एक पन खाई गया, अने पची ए स्वयन सेवक पोलिस नी मदग थी, एमने नजिकना व्रुप्धा श्रम मां भरती करावी दे छे, कारण के त्यारे कोरोना खुग पोर्टर द्वारा शूट करेल, मुझ परच जुए छे एना विशे बधूं जान थताम, तरत ए त्यानना व्रुप्धाश्रम पहोंचे छे, एनू नाम प्रविन हतु, व्रुप्धाश्रम ना कर्मचारी रमिलाबेन ने कहे छे, के तमने कोई प्रविन नामनों छोकरो हूं तो एवा कोई छोकराने जानती पण न थी, प्रमिलाबेन बहार आव्या, अने फोर्मल कपडा मांग प्रविन उभो हतो, एने कहियूं हूं प्रविन छूं, मारी पत्नी अने मारी नानी बालकी बहार उभाचे, अमेन तमने लेवा आव्या छिए, मेन तमारा विशे टीवी मांग जोयूं, अने हूं अने मारी पत्नी बने अनाथ छिए, इची ए छिए के तमे अमारा मम्मी तरीके अमारा साथे रहो, जेथी मारी बालकी ने पन दादी नो प्रेम मले, प्रमिलाबेन नी आंखो मां खुशी ना आंसू आवी गया, एमना मनमां विचार चाली रहया हता, के मारा सगा दिक्रा मने घर बहार तगेडी मुकी, मने पन लूंटी ली धी, अने एक अनाथ छोकरो मने मां तरीके लेवा आवयो छे, मने पासे राखवा मांगे छे, प्रवीन कहे छे के मम्मी तमारा बंगने दिक्रा पर कारेवाही करावी, एमने सजा थवी ज परन्तु आजे कोई अनाथ दिक्रा ए मादतक लिधी, कहेवाई छे के जेना पासे जे वस्तु होए छे डोड, एनी जराय कदर नथी होती, परन्तु जेना पासे नथी होती एने जे एनी साची किम्मत समझाई छे, जे रिते बने दिक्राओ ए स्वार्थ खातर रूपियान मोहमां, पोतानी जन्नी ने हेरां करी, अने त्रास आप्यो, एना माटे कुग्रत क्यारे ए मने माफ नहीं करे, जे करियूंग छे ए पाचुम वल्तुम मलवानूंग जचे, जो स्टोरी तमने गमी होई तो, लाइक करो, मिक्त्रो साथे वधु मांग वधु शेर करो, तो मल एक आवी जन्नवी स्टोरी साथे, त्यां सुधी बधाने जाई श्री रांग, धन्यवाद